आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर है सेवन। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए और फिर लास्ट में मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि video आपको कैसा लगा या फिर आपकी क्या क्वेरीज है। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सेवन है, a kite in the shape of a square with a diagonals 32 centimetre and an isosceles triangle of base 8 centimeter and sides 6 centimeters each is to be made of three different shades as shown in figure. How much paper of each shade has been used in it? तो इसमें हमें ये बताना है कि ये देखो, ये आपको एक शेड दिख रहा है, ये दूसरा टाइप का शेड दिख रहा है और ये तीसरा शेड दिख रहा है। तो इस शेड का कितना एरिया होगा, इस शेड का कितना एरिया होगा और इस शेड का कितना एरिया होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो इसको हम सबसे पहले मान लेंगे जैसे कि हमारा शेड फर्स्ट है, ये हमारा शेड सेकंड है और ये हमारा शेड थर्ड है। तो area of shade first, area of shade second, area of shade third बताना है। तो दिया क्या क्या है, मान लो इसका आंसर आपको करना है तो आपको कुछ दिया भी तो होना चाहिए। तो क्या दिया है वो देखते हैं। देखो यहाँ पर बोला है कि a kite in the shape of square. देखो इन्होंने बोला कि काइट जो है वो स्क्वायर के शेप में है, तो मतलब यहाँ पर काइट से हमें कुछ भी लेना देना नहीं है। अब जो काम करेंगे हम इस काइट के लिए, है ना, अब देखो काइट में क्या है, ये नीचे वाला हिस्सा isosceles triangle है और ऊपर वाला हिस्सा स्क्वायर है। तो यहाँ पर इस काइट में एक स्क्वायर और एक आइसोस्केल की बात करेंगे। तो यहाँ पर स्क्वायर का एरिया निकाल लेंगे और उसका आधा कर देंगे तो इसका एरिया मिल जाएगा और इसका एरिया मिल जाएगा, ठीक। और फिर isosceles triangle का एरिया निकाल करके आराम से बता सकते हैं कि किस शेड का एरिया कितना होगा। लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये जो स्क्वायर होता है इसका एरिया हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो देखो स्क्वायर के केस में क्या होता है कि जो डायगोनल वन होता है डायगोनल टू के इक्वल होता है, मतलब स्क्वायर में डायगोनल्स इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे जो एरिया का फार्मूला बनता है A is equal to one by two into D square, D मतलब डायगोनल, तो डायगोनल का स्क्वायर, और वो डायगोनल हमें दिया हुआ है कितना, 32 सेंटीमीटर, और इसकी वैल्यू हम पुट करके यहाँ पर आराम से स्क्वायर का एरिया फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए फिर फाइंड करते हैं। So solution, we have a square of diagonal Thirty two centimetre. जो स्क्वायर है उसका जो डायगोनल है वो कितना है? Thirty two centimetre. So area of square is equal to one by two into D square. तो यहाँ पर रखेंगे one by two into D square. अब देखो जो थर्टी टू है ना, इसका जब स्क्वायर करते हैं तो इसका आंसर आएगा वन ज़ीरो टू फोर और इसको डिवाइड कर देंगे टू से, तो यहाँ पर हो जाएगा टू फाइव जा टेन, टू रिमेन होगा तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर। ये हमारा जो स्क्वायर का एरिया आएगा वो आ जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो अभी तो ये हमारे पास किसका एरिया आया? स्क्वायर का एरिया आया। स्क्वायर तो ये पूरा है, लेकिन जो शेड हमें फाइंड करना है वो शेड इसके डायगोनल से डिवाइड हो रहा है। स्क्वायर के किससे डिवाइड हो रहा है? डायगोनल से। तो जब डायगोनल्स इक्वल होते हैं स्क्वायर में, तो डायगोनल से जो डिवाइड होने वाला एरिया है वो भी इक्वल होगा। तो यहाँ पर क्या कर देंगे? हाफ कर देंगे। सो लिखेंगे area of shade first is equal to area of square over two. Area of square जो हमें दिया है वो दिया है 512 ओवर टू। डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा देखो, टू टू ज़ा फोर, वन रिमेन होगा इलेवन हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, ट्वेल्व हो जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। तो यहाँ पर एरिया कितना आएगा? एरिया आएगा 256 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जो एरिया शेड वन का होगा वही एरिया शेड टू का भी होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे area of shade two, area of shade second is equal to 256 centimetre square, क्योंकि दोनों सेम सेम है। तो हमने एरिया ऑफ शेड वन का निकाल लिया है 256 centimetre square, area of shade second का निकाल लिया 256 सेंटीमीटर। इतना आप राइट कर लीजिए, फिर हम आइसो स्केल का एरिया फाइंड करेंगे। तो अब हम बात करेंगे एरिया ऑफ शेड थर्ड की। तो एरिया ऑफ शेड जो थर्ड जो है वो एक आइसोस्केल ट्रायंगल है, जिसमें बोला गया है कि जो एक साइड है वो 8 सेंटीमीटर की है और जो ईच साइड है वो 6 सेंटीमीटर का है। तो मतलब ये भी साइड 6 सेंटीमीटर का होगा, ये भी साइड 6 सेंटीमीटर का होगा। तो यहाँ पर हम हियरांस फार्मूला लगाएंगे और उसके पहले हमें सेमी पेरीमीटर फाइंड करना पड़ेगा। तो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है A plus B plus C by two. तो यहाँ पर ए की वैल्यू है 8, बी की वैल्यू 6 और सी की वैल्यू 6। तो यहाँ पर जब इनको ऐड करेंगे तो कितना आएगा देखो, eight plus six fourteen plus six twenty by two. तो यहाँ पर एस की वैल्यू आ जाएगा 10 सेंटीमीटर, है ना, टू टेन जा ट्वेंटी। अब हम यहाँ पर हियरांस फार्मूला लगाएंगे। Now using हियरांस फार्मूला। तो हियरांस फार्मूला क्या होता है? A is equal to S, S minus A, S minus B, S minus C. तो ये हमारा हियरांस फार्मूला होता है। अब यहाँ पर वैल्यू जब पुट करेंगे, एस हमारे पास है ten, ten minus eight, ten minus six, ten minus six. Okay, अब यहाँ से आप देख सकते हो जब, अ, इनको सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा ten into two into ten minus six four और टेन माइनस सिक्स फोर। अब दो तरीके होते हैं, या तो इसको हम मल्टीप्लाई कर लें और बड़ा हो जाएगा, या तो यहीं पर फैक्टोराइज कर लें। तो मैं यहाँ पर यहीं पर फैक्टोराइज करना चुनूँगा। तो देखो फैक्टोराइज में करेंगे क्या, ये जो टेन होता है इसको हम टू इंटू फाइव कर सकते हैं क्योंकि टू फाइव जब टेन होता है, और यहाँ पर टू, बाकी फोर फोर को ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि ये ऑलरेडी एक पेयर बना रहे हैं और एक पेयर आपका बनेगा टू का। तो यहाँ से जिनके पेयर बन रहे होते हैं वो बाहर निकाल लिए जाते हैं। तो टू का एक पेयर बन रहा है उसको बाहर निकाल लीजिए टू, फोर का एक पेयर बन रहा है इसको बाहर निकाल लीजिए, फाइव का नहीं बन रहा है तो फाइव को ऐसे ही रख। तो ये हो जाएगा A is equal to two four जा एट, कितना हो जाएगा टू फोर जा एट, तो A is equal to eight under root five centimetre square. अब देखो आप चाहो तो यहीं पर आंसर कर सकते हो, आप चाहो तो यहीं पर आंसर कर सकते हो, लेकिन थोड़ा और आगे सॉल्व करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अब आगे सॉल्व करने के लिए क्या होता है, देखो जो स्क्वायर रूट ऑफ फाइव होता है उसकी वैल्यू होती है टू पॉइंट टू थ्री सिक्स। तो यहाँ पर क्या करेंगे, जहाँ पर अंडर रूट फाइव है वहाँ पर टू पॉइंट टू थ्री सिक्स रख के मल्टीप्लाई करा लेंगे। तो अभी मैं इसे हटा देता हूँ। तो यहाँ पर रखेंगे A is equal to eight into two point two three six. देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, अंडर रूट फाइव के प्लेस पे टू पॉइंट टू थ्री सिक्स रख दिया। तो जब एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर कैरी, एट थ्री जा twenty four plus four twenty eight, two carry, eight two जा सिक्सटीन प्लस टू एटीन, वन कैरी, एट टू जा सिक्सटीन वन सेवनटीन, और थ्री डिजिट के बाद डेसिमल है तो वो यहाँ पर आ जाएगा। तो इसको मैं फिर से राइट करता हूँ seventeen point eight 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 centimetre square. तो इसका जो एरिया निकल करके आएगा वो कितना निकल करके आएगा, seventeen point eight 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 centimetre square निकल करके आएगा। तो ये हमारा एरिया ऑफ शेड थर्ड है। तो यहाँ पर हम लास्ट में एक लाइन राइट करेंगे, दस area of shade first, second and third Are 256 centimetre square, 256 centimetre square and 17.888 centimetre square. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप इसको राइट डाउन कर लें या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट की इस video के माध्यम से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। ये video आपको जरूर पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।